नमस्कार दोस्तों, मैं MAYUR SURYAVANSHI आपका स्वागत करता हूं सूर्यवंशी एकेडमी के इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं भारतीय इतिहास के उस विषय के बारे में जिसमें एग्जाम्स में कई प्रश्न बनते हैं। साधारणतः ये विषय आपको याद हो जाता है, परंतु कभी-कभी कुछ विद्यार्थियों को इस विषय में भी तकलीफ आ जाती है। आज का जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं कि स्वतंत्रता संग्राम के दौरान कौन-कौन से वक्तव्य किस-किस महान विद्वान द्वारा कहे गए हैं, किस महान व्यक्ति द्वारा कौन सी महान लाइनें कही गई हैं, उनके बारे में आज हम जानकारी प्राप्त करेंगे। जैसे कि आपको कुछ या, लाइनें याद होगी, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, तो ये लाइन किसने कही है, अगर ये लिखी हुई आ जाती है एग्जाम में तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन चुनना पड़ता है। क्लास को समझने का बहुत आसान तरीका है कि आप चीज़ों को देख लें और सुन लें। तो इस प्रकार से आपके सामने कुछ फोटोज़ आएंगे और लाइनें लिखी हुई आएंगी, तो कोशिश कीजिएगा कि आप उनको पढ़ लें और व्यक्ति के चेहरे को याद रखें। क्लास स्टार्ट करते हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान कहे गए कुछ महत्वपूर्ण कथनों में से कुछ इस प्रकार हैं, जैसे नेहरू देशभक्ति हैं और जिन्ना राजनीति, इस प्रकार का वक्तव्य मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी ने दिया था। हमारी प्रणाली उस स्पंज की तरह कार्य करती है जो गंगा के किनारे से पानी सोख कर टेम्स के किनारे वर्षा करती है। जॉन सुलिवान जॉन सुलिवान का यह कथन है। जितना हो सके उतना हड़प लें, मीर जाफर को सोने की एक बोरी के रूप में इस्तेमाल करें और जब भी इच्छा हो उसे अपने हाथ डाल लें। शेर की तरह एक दिन जीना बेहतर है, लेकिन भेड़ की तरह लंबी जिंदगी जीना अच्छा नहीं है, ऐसा कथन था टीपू सुल्तान का। सिराजुद्दौला ने कहा है कि मैं अंग्रेजों को समुद्र तक खदेड़ सकता हूं, पर समुद्र तो नहीं सुखा सकता ना। महात्मा गांधी कहते हैं, मैं देश के बालू से ही कांग्रेस से भी बड़ा आंदोलन खड़ा कर सकता हूं। बाल गंगाधर तिलक कहते हैं, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। लाला लाजपत राय, मेरे शरीर पर पड़ी एक एक लाठी ब्रिटिश सम्राट के ताबूत की कील सिद्ध होगी। लॉर्ड कर्जन ने कहा था कि कांग्रेस धीरे धीरे लड़खड़ा कर गिर रही है और भारत में रहते हुए भी मेरी यह बहुत बड़ी आकांक्षा है कि मैं इसकी शांतिपूर्ण मृत्यु में सहायक बनूं। बाल गंगाधर तिलक ने कहा, यदि हम सालों से एक बार मेंढक की भांति टर्राते हैं तो हमें अपने प्रयासों में सफलता नहीं मिलने वाली। इसी प्रकार भगत सिंह ने कहा, क्रांति की तलवार में धार वैचारिक पत्थर पर रगड़ने से ही होती है। सी आर दास के विचार हैं, समूचा भारत एक विशाल बंदी गृह है। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा, आराम हराम है। बंकिम चंद्र चटर्जी ने वंदे मातरम का नारा दिया। स्वामी दयानंद सरस्वती ने वेदों की ओर लोटो का नारा दिया था। जवाहरलाल नेहरू ने कहा, मैं स्वभाव से ही समाजवादी हूं। वल्लभ भाई पटेल ने कहा, यदि हम पाकिस्तान की मांग स्वीकार नहीं किए तो देश में अनेक पाकिस्तान बन जाएंगे।
एलिंगन द्वितीय साहब का कहना है कि हिंदुस्तान तलवार के बल पर ही जीता गया है तथा तलवार के बल पर ही इसकी रक्षा की जाएगी। यह प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछा गया है, एलिंगन द्वितीय साहब का ये। जवाहरलाल नेहरू कहते हैं, हमने सिरदर्द से छुटकारा पाने के लिए सिर कटवाना बेहतर समझा। महात्मा गांधी कहते हैं, भारत का विभाजन मेरी लाश पर होगा, जब तक मैं जीवित रहूंगा तब तक भारत का विभाजन नहीं होने दूंगा। महात्मा गांधी क्रिप्स प्रस्ताव के संबंध में एक बात और कहते हैं, यह एक ऐसा चेक था जिसका बैंक पहले ही नष्ट हो चुका था। इसे इन्होंने पोस्ट डेटेड चेक भी कहा है। महात्मा गांधी सविनय अवज्ञा आंदोलन से पूर्व कहते हैं कि हमने घुटने टेक कर रोटी मांगी, किंतु उत्तर में हमें पत्थर मिले। विलियम बेंटिक ने एक बार कहा था कि भारतीय मैदानों में बुनकरों की हड्डियां बिखरी हुई दिखाई देती थी। स्वामी दयानंद सरस्वती ने कहा, जो स्वदेशी राज्य होता है वह सर्वोपरि एवं उत्तम होता है। स्वामी विवेकानंद का कहना था, जिस प्रकार सारी धराएं अपने जल को सागर में ले जाकर मिला देती हैं, उसी प्रकार मनुष्य के सारे धर्म ईश्वर की ओर ही ले जाते हैं। स्वामी विवेकानंद ने एक बात और कही कि हम दया की भीख नहीं मांगते, हम तो केवल न्याय चाहते हैं। ब्रिटिश नागरिक के समान अधिकारों का जिक्र नहीं करते, हम स्वशासन चाहते हैं। दादा भाई नौरोजी ने कहा था, वह समय आ गया है जब हमारे सम्मान के चिन्ह के साथ ही मौजूद अपमान के कारण हमारे लिए शर्मनाक हो जाएंगे। सुभाष चंद्र बोस ने असहयोग आंदोलन के स्थगन पर एक बात कही थी। उन्होंने कहा कि उस समय जब जनता का उत्साह ऊंचाई पर था, ऐसे में पीछे हटने का आदेश देना राष्ट्रीय संकट से कम नहीं था। लॉर्ड माउंटबेटन ने एक बार कहा, जो काम पचास हजार हथियारबंद सिपाही नहीं कर सकते थे उसे महात्मा जी ने कर दिखाया, उन्हें शांति कायम कर दी। गांधी जी ने कहा कि भारतीय संस्कृति पूरी तरह न हिंदू है, न इस्लामिक और न ही कुछ अन्य, वह सबका संयोजन है। रविन्द्रनाथ टैगोर ने एक बार कहा था कि भाग्य चक्र किसी न किसी दिन अंग्रेजों को अपना भारतीय समाज छोड़ने के लिए विवश करेगा, मगर किस प्रकार का भारत वे छोड़कर जाएंगे, कितनी भयंकर गरीबी होगी। जब शताब्दियों पुराने प्रशासन का प्रवाह सूख जाएगा, तब वे किस तरह की बेकार कीचड़ व गंदगी अपने पीछे छोड़कर जाएंगे। जवाहरलाल नेहरू ने एक बार कहा था 1935 के अधिनियम के बारे में कि 1935 का अधिनियम दासता का एक नया चार्टर है। इसी प्रकार लाला लाजपत राय ने, अगर संसार में कोई पाप है तो वह कमजोरी है, सभी तरह की कमजोरियों से दूर रहे, कमजोरी पाप है, कमजोरी मौत है। सर सैयद अहमद खान ने एक बार एक बात कही, क्या आप लोग एक ही देश में नहीं बसते? क्या आप लोगों को एक ही ज़मीन पर जलाया नहीं जाता? याद रखिए, हिंदू व मुसलमान शब्द केवल धार्मिक विभेद बतलाने के लिए है, अन्यथा सभी व्यक्ति चाहे वे किसी भी धर्म के हों, एक राष्ट्र के ही हैं।
भगत सिंह ने नारा दिया था इनकलाब जिंदाबाद। सुभाष चंद्र बोस ने नारा दिया दिल्ली चलो। मोहम्मद इकबाल ने नारा दिया सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा। लॉर्ड एटली ने कहा कि हम अल्पसंख्यकों की रक्षा के लिए प्रतिबद्ध हैं, पर अल्पसंख्यकों की इच्छाओं को बहुसंख्यकों पर थोपा नहीं जा सकता। सुभाष चंद्र बोस का एक प्रसिद्ध नारा है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। इसी प्रकार राम प्रसाद बिस्मिल का नारा है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है।
इस प्रकार विभिन्न प्रकार के नारे जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं इस वीडियो के माध्यम से कवर किए गए हैं। कुछ महत्वपूर्ण हैं और कुछ सामान्य जानकारी के लिए हैं। महत्वपूर्ण नारों के विषय में आप जानते हैं और आप इसको एक या दो बार सुन लेंगे तो आपको सभी प्रकार के जो नारे हैं और विचार हैं ये याद हो जाएंगे। तब तक के लिए बाय बाय, हमसे जुड़े रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज गेन करते रहिए। धन्यवाद।